रितुओं से परीजे छूटू, आज मैं बाजार जाने वाला हूँ बोलो, तुम्हारे लिए क्या लाओ? चचा, आप मेरे लिए आम मेंगो ले आना मुझे आम, मेंगो बहुत पसंद है अरे, आम, मेंगो तो गर्मी की रितु समर सीजन में आते है गर्मी तो मुझे पता है पर रितु, सीजन क्या है? चलू, मैं तुम्हें रितुए सीजन के बारे में समझाता हूँ दोस्तो, आज इस वीडियो में पारत की मुख्य तीन रितुओ सीजन के बारे में जानेंगे छूटू, पारत में मुख्य तीन रितुए सीजन है एक समय अवधी तक, जब मौसम, वेदर, आम तौर पर एक जेसा ही रहता है इसे रितु, सीजन कहते है ये मौसम, वेदर क्या है? किसी चग के हर दिन के हालात में आने वाले बदलाव को मौसम, वेदर कहते है जैसे सुपह अच्ची दूप खिली हुई होती है और शाम को बादल छा जाते है पर चाचा, मौसम, वेदर और रितुए, सीजन एक दुसरे से अलग कैसे है? देखो, मौसम, वेदर हर दिन बदल सकता है पर रितुए, सीजन नहीं अच्चा, तो हमारे देश में कितनी रितुए है? वारत में मुख्य तीन रितुए है ये हमेशा साल के निश्चत समय पर एक ही क्रम में आती है ये तीन रितुए कौन सी है? गर्मी यानि ग्रिश्म रितु समर सीजन, वर्षा रितु, मौनसोन सीजन और ठंडी यानि शेत रितु, वेंटर सीजन ये पता कैसे चलेगा कि अभी कौन सी रितुँ चल रही है? मार्च, अप्रेल, माई और जून के महिनों में गर्मी बहुत होती है इसलिए ये गर्मी के महिने है अरे हाँ, गर्मी में स्कूल में चुटिया होती है और उस समय मम्मी मेरे लिए आम भी लाती है छूटू, आम के अलावा तर्बूस, अनानस, जैसे फल और गवार की फली, पिंडी, लौकी जैसी सबजिया गर्मी की रितु में आती है छूटू, गर्मी की रितु में तेज दूपी होती है हाँ, मुझे प्यास भी बहुत लगती है और नंगे पैर पर चलने पर मेरे पैर जल जाते है सही है, गर्मियों में हम हलके रंगे सूती कपड़े पहनते है और हाँ, गर्मी से बचने के लिए हम पंखा चलाते है और ठंडी ठंडी आईस्क्रीम पिखाते है छूटू, गर्मी की रितु के बाद वर्षा रितु आती है हाँ, इस रितु में बहुत बारिश होती है और हाँ, कभी-कभी तो सूरज बादलों के पीछे चिप जाता है हाँ, जुलाई, अगस्त, सितंबर बारिश के महिने है इस रितु में केले, आलू बुखारे, आडू, जैसे फल और करेले, शिम्ला मिर्च, मक्कई जैसी सबजिया आती है और हाँ, इस रितु में बारिश में भीगने से बचने के लिए हम रेन कोट और छातिका उप्योग करते है एकदम सही कहा, बारिश की रितु के बाद आती है ठंडी की रितु, यानी शीत रितु हाँ, ठंडी से बचने के लिए, ममी मुझे उनी कपड़े पहनाती है नवंबर, दिसंबर, जन्वरी, ये शीत रितु के महिने है इन महिनों में, अनार, अमरूद, खजूर जैसे फल, और टमाटर, मूली, बैंगन जैसे सबचिया आती है चाचा, इस रितु में सुबर स्कूल जाते समय, ठंडी की कारण मेरे दाद बचते है और हाँ, रात को तो ठंडी से बचने के लिए पापा मुझे आग के पास बिठाते है चलो, अब मुझे तीनों रितु के बारे में बताओ हाँ, बहुत दूप पढ़ने वाली रितु यानी गर्मी या ग्रिश्म रितु जिस रितु में बहुत बारिश होती है, वो वर्शा रितु और बहुत ठंडी पढ़ने वाली शीत रितु अरे वाँ, शाबाज छोटु, चलो, अब मैं बाजार जाता हूँ तुमारे लिए क्या लाओ, अभी वर्शा रितु चल रही है, तो मेरे लिए के ले, और आलू बुखाडे ले आना ठीक है, अरे चाचा, अपने साथ छाता रखना मत भूलना हाँ छोटु, बाई, बाई दोस्तो, आपने इस वीडियो में भारत की मुख्य तीन रितुओ, सीजन्स के बारे में जाना अगली वीडियो में सब्ता के दिनों, बारा महिनों और रितुओ से जुड़े दिल्चस्प उदारन देखेंगे झाली वीडियो में सब्सक्राइब देखेंगे